गुड मॉर्निंग गाइस, और आप सभी लोगों का स्वागत है टीम इनविजिबल के इस यूट्यूब चैनल पे, और मैं Ritesh Rangare दोबारा आपका स्वागत करता हूं। और एक क्वेश्चन जो है बहुत अक्सर मुझसे पूछा जा रहा था और बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू भी पूछा जा रहा था, बहुत सारे जो दूसरे एमएलएम के लीडर्स हैं उनके थ्रू भी पूछा जा रहा था। तो क्वेश्चन क्या था कि जो atomy के प्रोडक्ट्स हैं वो अमेजॉन या कुछ दूसरी ऐसी वेबसाइट हैं जैसे इंडिया मार्ट या कुछ दूसरी वेबसाइट पर अवेलेबल कैसे हैं, राइट। तो सबसे पहले तो ये एक कन्फ्यूज़न जो है वो क्रिएट हो गया है, और इसलिए मैं बोलता हूँ कि कभी भी ऐसी अगर आपके पास में इन्फॉर्मेशन आती है तो सबसे पहले उसको डिटेल में क्रॉस चेक किया कीजिए, ठीक है। सिर्फ ऊपर ऊपर का देख के आप कोई भी एक सर्टेन डिसीजन मत लिया कीजिए, है ना। अब इसलिए मैं इसको ये वीडियो जो मैं क्रिएट कर रहा हूँ ताकि इसमें मैं आपको डिटेल में समझा सकूँ कि एक्चुअल में होता क्या है, राइट। तो atomy की तो क्लियर पॉलिसी है कि आप बिल्कुल भी कोई भी वेबसाइट पे अपने प्रोडक्ट वगैरह लिस्ट नहीं कर सकते, और ये atomy के डायरेक्ट प्रोडक्ट लिस्टेड नहीं है, ये मैं आपको शो कर देता हूँ। लेट से ये पेज ओपन है, इस पेज पे अगर आप जाएंगे तो सबसे पहले अगर आप ये प्राइस देखेंगे, ठीक है, दो हज़ार आठ सौ आठ रुपये लिखा हुआ है ये प्राइस पचास ग्राम के चार पीसेस का। और अगर atomy के डिस्ट्रीब्यूटर रेट पे जाएंगे तो ये चार सौ से चार सौ दस रुपये के आसपास का प्रोडक्ट पड़ता है, राइट। तो ये कंप्लीट रॉन्ग है एक तो, राइट। दूसरी चीज़ क्या है कि अगर आप यहाँ पे जाएंगे कि सोल्ड एंड फुलफिल्ड बाय यहाँ पे मे स्टोर लिखा आ रहा है, right, M A Y store. अगर आप उसको क्लिक करके राइट क्लिक करके ओपन करेंगे और इस वेबसाइट पे जाएंगे तो यहाँ पे लिखा है मे स्टोर फ्रंट, ठीक है। अगर आप यहाँ जाएंगे तो यहाँ पे जाके देखने के बाद समझ में आएगा कि ये atomy की कोई भी ऑफिशियल वेबसाइट या इनफैक्ट ये atomy की कोई डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है जो ये प्रोडक्ट जो है बेच रहे हैं। तो ये कुछ, क्योंकि atomy के जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं सभी डिस्ट्रीब्यूटर्स को बहुत अच्छे से पता है कि atomy की पॉलिसीज क्या है, तो atomy बिल्कुल अलाउड नहीं करता है किसी भी प्रोडक्ट को जो है किसी भी दूसरे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के थ्रू सेल करने में। और अमेजॉन किस तरीके का प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे एक सेलर जो है, ठीक है, एक नॉर्मल सेलर दुकानदार जो होता है वो अपने प्रोडक्ट लिस्ट करके यहाँ पे बेच सकता है, राइट। तो ये बी टू बी मॉडल पे जो है सपोर्ट करता है, बिजनेस टू बिजनेस मॉडल पे सपोर्ट करता है, ठीक है। इसी तरीके से बाकी के दूसरे प्रोडक्ट पे भी अगर आप जाके देखेंगे तो आपको सेम चीज़ जो है वो देखने को मिल जाएगी। जैसे आप इस प्रोडक्ट पे जाके देखेंगे, राइट, यहाँ पे मैंने एक दो प्रोडक्ट्स और निकाले हुए हैं। अगर आप इस प्रोडक्ट पे जाके देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको दिख जाएगा कि ये जो प्रोडक्ट है ये डायरेक्ट atomy के थ्रू बेचा नहीं जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Amazon available from these seller. अगर these sellers पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे लिस्ट जो है वो सेलर्स की ओपन होके दिख जाएगी, राइट। अब ये देखिए एक जो है ये सोल्ड बाय लिखा हुआ है इन्फिनिटी कार्ट, राइट। इसके बाद में अगर सोल्ड बाय अगर आप देखेंगे तो दूसरा ये लिखा हुआ है और इसके बाद में तीसरा सोल्ड बाय लिखा हुआ है तो कार्ट टू इंडिया, राइट। और ये सभी जो हैं आइदर ये atomy के डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है और इन्हें इन्फॉर्मेशन नहीं पता है, क्योंकि अगर atomy के डिस्ट्रीब्यूटर होते तो जाहिर सी बात है कि ये पॉलिसी ब्रेक है। और जनरली क्या होता है, ऐसे केसेस को ट्रैक करना बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग होता है, ट्रैक नहीं किया जा सकता है, क्योंकि you never know कि कौन जो है इस पर्टिकुलर, क्योंकि नाम भी चेंज कर दिए जाते हैं, ईमेल भी चेंज कर दिए जाते हैं, तो मुश्किल होता है बहुत ज़्यादा। हाँ, बट I understand कि ये जो है एक कन्फ्यूज़न क्रिएट करता है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इस तरीके का कोई भी कन्फ्यूज़न ना बने, ठीक है। फिर इसी तरीके से अगर आपको दूसरे कोई प्रोडक्ट्स चेक करने हैं, जैसे लेट से कि ये वाला एक प्रोडक्ट है, ठीक है, atomy का टूथपेस्ट है, टूथब्रश है सॉरी, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि available from this seller, this seller पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ये एक दिख जाएगा शिप फ्रॉम ग्लोबल इंपोर्टर। आप ग्लोबल इंपोर्टर केस में जाएंगे आप, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि ग्लोबल इंपोर्टर का स्टोर फ्रंट, मतलब ये कोई भी है atomy का ऑफिशियल ये नहीं है, राइट। अब ये देखिए, ये रैंडम कोई भी कंपनी के कोई भी प्रोडक्ट जो है बेच रहे हैं, तो इस तरीके के इन, इनका इनका फोकस ज़्यादा मार्जिन अर्न करना रैंडम किसी भी रेट पे, क्योंकि उन्हें पता है कि क्वालिटी प्रोडक्ट्स हैं तो क्वालिटी प्रोडक्ट को लिस्ट कर देते हैं और किसी भी रेट पे जो है बेचना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन अगर गलती से भी ये ट्रैक हुए, नो मैटर ये atomy के डिस्ट्रीब्यूटर या मेंबर हैं या कोई दूसरी कंपनी के डिस्ट्रीब्यूटर या मेंबर है, लेकिन अगर ट्रैक हुए, और जनरली ऐसे केसेस में जनरली यही होता है कि इसमें से point zero zero one percent भी जो है वो atomy के मेंबर्स या डिस्ट्रीब्यूटर नहीं होते, क्योंकि उन्हें पूरी पॉलिसीज़ पता है, कोड ऑफ एथिक्स पता है, डिस्ट्रीब्यूटर की कंडीशन टर्म्स पता है। तो ये नॉर्मल कोई रैंडम लोग होते हैं जो शॉर्ट टर्म प्रॉफिट के हिसाब से काम करते हैं, ठीक है। एक प्रोडक्ट ये भी है, अगर आप इसको भी देखेंगे तो sold and fulfilled by good life project लिखा दिखा रहा है। इस पर भी अगर आप क्लिक करके जाएंगे तो ये देखिए गुड लाइफ प्रोजेक्ट का स्टोर फ्रंट पे जाएंगे आप, तो यहाँ पे आपको ये दिख जाएगा कि इस तरीके के जो है प्रोडक्ट्स बेचे जा रहे हैं। तो जिन्हें पता चल जाता है, और ये सिर्फ atomy के केस में नहीं होता, ये दुनिया के जितने भी अच्छे क्वालिटी बनाने वाली कंपनीज, अच्छे प्रोडक्ट बनाने वाली जो क्वालिटी कंपनीज होती हैं, ये लगभग सारी कंपनी के जो जो प्रोडक्ट्स निकलना स्टार्ट होते हैं तो कोई ना कोई इस तरीके के प्रोडक्ट्स लिस्ट कर देता है, राइट। तो इन्हें क्रॉस चेक करने का सबसे अच्छा तरीका मैंने आपको समझा दिया है। इस तरीके से आप उनका स्टोर फ्रंट जाके चेक कर सकते हैं, राइट। वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि ये ऑथेंटिक है या नहीं है। तो जितनी भी लिस्टिंग आपको दिख रही है अमेजॉन पे या फिर आपको देखिए कि कोई दूसरी वेबसाइट पे, लेट से कि अगर आपको दिख रही है अलीबाबा पे, या मान लीजिए कि कोई और वेबसाइट हो गई है जैसे इंडिया मार्ट पे या ट्रेड इंडिया पे, तो ये कम्प्लीटली ऑथेंटिक नहीं है, राइट। और इस तरीके से अलाउड भी नहीं है, आप नहीं कर सकते हैं। अगर जैसी ट्रैक होगी तो आपने देखा है कोड ऑफ एथिक्स के लिए कंपनी इतनी स्ट्रिक्ट है कि इमीडिएट जो है आपकी आईडी ब्लॉक करती है एक सर्टेन एक्शन लेने के बाद में। तो I hope guys ये वीडियो जो है आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, अपनी टीम तक, प्लस नए प्रोस्पेक्ट के साथ में, ताकि कोई भी कंफ्यूजन जो है वो क्रिएट ना हो। Thank you so much all.